ये तो ऐसी बैठ गई, कुछ नहीं जानती, कुछ नहीं बता रही थी। ये वाक्य तो बोल लेगी ना ठा के फ़ोन ऑन कर लिया करूँगी।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो अभी मैं कर रही हूँ काम, किचन संभाल रही हूँ और ये मेरा हो रहा रात का काम। खाना वाना बना लिया था और खा भी चुके सब लोग। और अभी मैं किचन में आई हूँ सफाई करने के लिए, तो बर्तन धोने हैं और किचन इतनी ज़्यादा फैल गई थी जैसे बस पूछो मत, बहुत ज़्यादा ही फैल गई थी। अभी तो मैंने आधा संभाल भी दिया क्योंकि कई बार खाना बनता ना तो इस तरीके से बनता है कि फ्रिज में से सारी चीज़ें निकल जाती है और फिर इकट्ठी होती रहती है यहीं पे ही। फिर उन्हें धीरे धीरे साफ़ करो और बर्तन वगैरह जो फैले होते हैं, सब्ज़ी जो बनाई होती है वो सब पलट के भी रखनी होती है। तो सब्ज़ी मैंने रख दी फ्रिज में और ये खीरे सलाद जो भी काटी थी ना वो सब यहीं पे फैला फैला रखा था क्योंकि मैं तो तरीके से करती हूँ साथ के साथ, जब ये साथ में लग जाते हैं ना तो फिर किचन फैल जाती है क्योंकि काम तो करा देते हैं पर जो तरीके से मैं करती हूँ ना उस तरीके से नहीं हो पाता, इसलिए भी ज़्यादा फैल जाती है। तो इन्होंने काम जो फैला के छोड़ दिया था वो सब चीज़ें मैंने समेटी और जो फ्रिज में रखने की चीज़ें थी वो फ्रिज में रख दी। अभी बर्तन धोने मुझे और टाइम हो रहा होगा साढ़े दस, क्योंकि खाना खाने के बाद हम ऊपर चले गए थे, ऊपर बैठ गए और बातों बातों में टाइम का पता ही नहीं चला। जैसे ही नीचे आई तो देखा किचन भी क्लीन करनी थी और बर्तन वगैरह सब ऐसे ही पड़े हुए थे। फिर मैंने सोचा गुड़िया सुबह स्कूल जाएगी, करना भी ज़रूरी है और जब इतनी ज़्यादा फैली हुई होती है ना तो बुरा लगता है, फिर तो फिर तो करके सोना ही सोना होता है। अगर थोड़ा बहुत फैला हो ना तो तब तो ये रहता है चलो भाई दो चार बर्तन है सुबह धुल जाएंगे और बाकी सब तो साफ़ ही है। पर आज हालत ऐसी हो रही थी ना, बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, गैस भी बिल्कुल गंदी हो रही थी, तो मैंने रात को ही क्लीन कर दी क्योंकि जब मैं सुबह उठूँगी ना तो मुझे सारी चीज़ें साफ़ मिलनी चाहिए किचन की, क्योंकि गुड़िया स्कूल जाएगी ना तो फिर सुबह का काम जल्दबाजी का होता है और फिर किचन साफ़ करने में लगे, बर्तन धोने में लगे, या फिर इनका बच्चों का लंच बनाए और नाश्ता तैयार करना होता है स्कूल के टाइम से पहले ही, क्योंकि आजकल जाना तो लेट हो रहा गुड़िया को, तीस तारीख तक जाना इसे, अभी स्कूल इसके मतलब छुट्टियां नहीं शुरू हुई है तो इसीलिए तो फिर ये रहता बस सुबह जल्दी जाएगी तो उसका काम टाइम पे हो जाना। और जब सुबह सो के उठ के आते हैं ना और बर्तन वगैरह किचन में सब ऐसे ही फैले हो और गंदे बर्तन पड़े हो सिंक में, तो देख के ना वैसे ही मूड ख़राब हो जाता है और वैसे भी सुबह नींद में से उठते हैं ना तो बुरा लगता है। और अगर सफाई करके सो जाओ ना पूरे किचन की अच्छे से तो उठने के बाद मतलब इतना आलस भी नहीं आता और अच्छा भी लगता है पूरी सफाई देख के। तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि रात को अपना किचन अच्छे से क्लीन करके तब सोऊं। और अभी साथ के साथ मैंने दूध भी गर्म रख दिया, गुड़िया पढ़ाई कर रही है, जब तक दूध भी गर्म हो जाएगा बस उसे दूध पिला के सुला दूँगी क्योंकि उसे जल्दी उठना होता है सुबह। और एक साइड में मैंने चाय चढ़ा दी क्योंकि गुड्डू के पापा की रात की ड्यूटी है ना तो वो अपना ऑफिस का काम करेंगे रात भर, तो इसलिए एक कप चाय मैं जगी रहती हूँ ना तो फिर बना के दे देती हूँ। और वैसे तो रात को बनाती नहीं हूँ मैं कभी भी चाय, पर जब इनकी नाइट शिफ्ट होती है तो थोड़ा बहुत मतलब बीच बीच में कभी कभार बना लेती हूँ। तो मैंने चाय भी चढ़ा दी एक साइड में, और जो बर्तन धोए थे वो भी लगा दिए, रैक में भी लगा दिए, रख दिए मैंने सारे सेट करके। तो रात को सिर्फ मैंने इतनी किचन की वीडियो बनाई थी। अभी सुबह का टाइम है, गुड़िया स्कूल जा चुकी है और मैं लगी हूँ अपने काम में, झाड़ू लगा ली, पार्क भी जाके आ गई और नाश्ता बना लिया था। नाश्ता बना के करके फिर मैं अपने काम में लग गई थी। तो डस्टिंग करनी ज़रूरी थी, आजकल सामान पे ना इतनी ज़्यादा धूल जम रही है, बस पूछो मत। और पैरों में भी रेत रेत सारा, दो तीन दिन हो गए हवा चल रही है ना, उसकी वजह से धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा उड़ रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, सारे सामान पे ऐसे जम जाती है जैसे कि कभी इसे साफ़ नहीं किया हो। तो फिर मैंने झाड़ू लगा के आज सारी चीज़ें अच्छे से साफ़ की और अभी इसमें दाना भी डाल दूँगी सुबह के टाइम ना, आज इसमें डाला भी नहीं होगा शायद, तो और डाल दूँगी। मैं जब भी काम करती हूँ ना तो मेरे ध्यान आ जाता है तो मैं डाल देती हूँ। तो चलिए साफ़ सफाई तो हो गई, मैंने सारी चीज़ें अच्छे से क्लीन कर दी और किचन भी पूरी संभाल के आई हूँ, बर्तन वगैरह सब कर लिए, काम तो लगभग हो ही गया, बस पोछा लगाना रहता है मुझे, पोछा लगाऊंगी अभी लास्ट, तो उससे पहले ये सब चीज़ें मैं कर लेती हूँ। और हाँ, मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाली थी बिस्किट वाली, बिस्किट की आइसक्रीम मैंने जो बनाई थी ना, तो शॉर्ट वीडियो पे तो काफ़ी व्यूज आ गए थे, तो थोड़ी सी क्लिप फिर मैंने बिस्किट वाली इसमें भी डाल दी अपने व्लॉग में। आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक करना, और मैंने ना फिर शॉर्ट वीडियो में से ही उसे लेके फिर थोड़ा सा डाला।
मम्मी मम्मी की एली कौन सी ले रहा है ये? मैं कौन सी एली ले रही हूँ अपने? ये तो ऐसी बैठ गई, कुछ नहीं जानती, कुछ नहीं बता रही थी। ये वाक्य तो बोल ले कि नाठा का फोन ऑन कर लिया करूंगी छुट्टी। अब बोलना काम होता नहीं है, ग्यारह बज गए, ग्यारह बजे तक लेके बैठी है काम। काम कर ले, जल्दी कर ले।
हो गई है तो चलिए बनाते हैं टेस्टी सी आइसक्रीम बिस्किट की। तो पारले जी बिस्किट लिए मैंने ये, इनको मैंने दूध में डाल लिया, एक गिलास दूध है तो इसको सारे को अच्छे से गर्म करके और मिक्स कर लेंगे। दूध जैसे ही गर्म होगा तो सारे बिस्किट अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे। बिस्किट पूरे मेल्ट हो गए हैं, अब गैस बंद कर देंगे, इसे जार में डाल लेंगे और इसे मिक्सी में चला लेंगे। तो उससे पहले मैं इसमें डालूंगी मिल्क पाउडर और थोड़ी सी चीनी, क्योंकि आइसक्रीम मीठी ज़्यादा होती है ना, और पारले जी बिस्किट फीके है, तो मैंने इसमें थोड़ी चीनी और ऐड कर दी और इसे अच्छे से मिक्सी में चला लिया। और अभी बना लेते हैं इसकी कैरेमल जो होती है ना, वो बीच में क्रंची सा आता है, तो वो ही बनाने की तैयारी कर रही हूँ मैं। जब तक चीनी पकेगी तो मैंने तीन चार बिस्किट बचा लिए थे, उनको मैं अच्छे से तोड़ लूँगी और ये जो मैंने कैरेमल बनाई है चीनी वाली उसमें डाल दूँगी। और ये ठंडा कर लिया था मैंने, प्लेट में घी लगा लिया था, और अगर बटर पेपर हो तो उस पर डाल सकते हैं इसे। तो चलिए अब आइसक्रीम में डाल देंगे और इसके ऊपर लगा दूँगी होम फॉइल ताकि इस पर आइस वाले क्रिस्टल ना जमे। तो इसे अच्छे से पैक। गर्मियों की शुरुआत हो गई है तो चलिए बनाते हैं टेस्टी सी आइसक्रीम बॉईल।
और अभी ना शाम का टाइम हो रहा है तो चाय बना ली थी, चाय पियेंगे। और पानी आया तो पानी भी चला दिया, गुड़िया भी ट्यूशन से आ गई, गुड्डू लेके आता है इसे। तो कभी-कभी उसकी भी क्लास सेम टाइम पे हो जाती है ना, तो मैं भी छोड़ आती हूँ, ले आती हूँ। और अभी तो गुड्डू के पापा की नाइट चली हुई है, तो फिर ये गुड़िया को छोड़ के भी आते हैं और लेके भी आते हैं। मेरा काम तो नहीं है आजकल गुड़िया को छोड़ने का। तो अभी चाय पी के बस लगेंगे अपने काम में। शाम का खाना देखना क्या बनाऊं आज खाने में, और समझ नहीं आता ना कई बार क्या बनाएं खाने में। तो चलिए जी, वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के।